सो हे गाईज, वेलकम बैक टू दे वीडियो, इस वीडियो के अंदर मैं आपको टॉप थ्री बेस्ट एन ओल राउंडर स्मार्टफोन बताने वाला हूँ, जो कि आपको दस से ग्यार हजार के प्राइस पूंट पर मिल जाएंगे, देखा जाए तो ये तीनों स्मार्टफोन से आप कमाल के गेमिंग भी कर पाएंगे, इसके अलाव आपको बड़ी सी फुल एच्डी प्लस 90 हर्च वाली डिस्पेर रेखने को मिल जाएगे, जिससे आप गेमिंग और कॉंटेंट कंजप्शन मजए से कर सकते हैं, अब टू 6,000 मिल एमपेर की बड़ी सी बैटरी मिल जाएगी और उसी को चार्ज करने के लिए 33 वर्ट तक का फार चार्जर का सुपोर्ट मिल जाएगा, can you believe it, 10-11,000 के प्राइस पोंट पे 33 वर्ट का चार्जर मिल जाता है, तीन में से दो ऐसे स्मार्टफोन है, जिससे आप कोड रेजुलिशन में बोग के वीडियो रिकॉ बागे वीडियो पसंद आए, तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा, स्टार्ट करते हैं इस लिस्ट को, और नमर वन पर हमने एक ऐसे स्मार्टफोन को रखा है, जो कि इस लिस्ट का सबसे नियोस्ट स्मार्टफोन है, और काफी तगरिफ फीचर के स साथ आता है, वो भी 10,000 के प्राइस पॉइंट पर, मेरे ख्याल से ये फोन अंडर रेटेड है, क्योंकि ब्रेंड ने बहुत ही कम ज्यादा एडवर्टाइजमेंट किया है, इस फोन का, तो इस फोन का नाम है टेकनो स्पार्क 8 प्रो, अब टेकनो का है, तो ये मत सोचना क की फोन बेकार है, हम जानते हैं, टेकनो और इंफिनिक्स ने कितना ज्यादा धहमाल मचाया है, 2021 में, in fact, Realme, Redmi और Samsung से भी ज्यादा अच्छे स्मार्टफोन लौंच किया है, इंडियर मार्केट में, और सारे स्मार्टफोन वेल्यू फोर मनी है, तो आते हैं, अपने टेकनो प्लास्टिक बोड़ी है, और इस प्लास्टिक बोड़ी है, और इस प्लास्टिक बोड़ी ही मिलेगी आपको सभी स्मार्टफोन के अंदर, 8.8 mm थिकनेश के साथ आता है, मतलब ज्यादा मोटा नहीं है, and 196 gram weight के साथ आता है, मतलब weight भी ठीक ठाप कह सकते हैं, तो राइड फिंगर्पिन स्कैनर है, ट्रिपल स्लोट के साथ आता है, तो दो सी मौरेक मेमरी कार्ट लागा सकते हैं, इसमें आपको 5000 mAh की बड़ी सी बैटरी मिल जाएगी, और इसी को चार्ज करने के लिए 33W का चार्जर दिया गया है, एक से 7 गंटे के असपास फुल चार् मिल जाएगी आपको, IP52 रेटिंग के साथ आता है, तो हलका फुलका पानी के जाएगा, तो कोई इस्यू नहीं आएगा, परफॉमेंस की बात करें तो इस फॉन के अंदर आपको वेल ऑप्टिमाइज मीडिया टेक जी 85 का चिपसेट मिल जाएगा, जो कि एक 4G चिपसेट ह 12 एनम पर बना हुआ है, और यह एक गेमिंग चिपसेट है, और राउंड 2 लाग कास पास अन्तुत स्कोर देखनी को मिल जाती है, EMCC 5.1 स्टोरेज के साथ आता है, और डेडिकेटेड गेमिंग मोड भी दिया गया है, तो गेमिंग परफॉमेंस भी आपको काफी अच्छी म इर कैमरे से कॉड रयजूलिट्विचन में 30 एक अप्राइस तक उप्षिण कर पाएगए, वह को बीडियो रिकॉर्ड करने का भी ओप्सन दिया गया है, फ्रेंट में 8 मेपकिक्सल का सैल्फी कैमरा दिया गया है, और सेल्फी कैमरे से भी 1080 एक में 30 एक तक इक बीडियो र एनिची ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है एस्पेसिली कॉंटेंट के लिए अच्छा है यह फॉन क्यूंकि बड़ी डिस्प्ले के साथ आता है एंड्रोइड 11 के साथ आता है बेस्टोन हाइव एस 7.6 तो थोड़े बहुत ब्लोट पेर्स आपको मिलेंगे तो यह कुछ मिल जाएगा और 10,000 के हिसाब से मेरे ख्याल से वन आप बेस्टील है यह बस इस फोन के युवाइस से आपको थोड़ी बहुत प्रोब्लम हो सकती है इसके आलावाइस फोन के अंदर आपको किसी भी तरह का इस्व नहीं मिलने वाला है चली बात करते हैं अपने अगले स्म प्लास्टी का बैक और प्लास्टी का फ्रेम दिया गया है हाला कि इस फॉन का कैमरा आलाइनमेंट मुझे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा अजीब सा कैमरा सेटब लगता है देखने में और वहीं पर आपको रियर मांटेर फिंगर में स्कैनर भी देखने को मिल जाएग सब्सक्राइब के बारे में बात करें तो एंडूइड 11 के साथ आता है बेस्ट और रियल्म यूए 2.0 बाकि ट्रिपल स्लोट का ओप्सन देखने को मिली जाएगा तो दो सिम और एक मेमरी काड लगा पाएंगे चलिए कैमरा सेटब के बारे में बात करते हैं तो ट्रिपल सब्सक्राइब का ध्यान रखना बाकि फ्रेंट में 8 में अपक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा जो कि वी नौच के साथ आता है रियर एंड फ्रेंट दोनों ही कैमरे से 1080 में 30 fps तक वीडियो रिकॉर्ट कर पाएंगे बाकि स्लो मोशन HDR पोर्ट्रेट और भी बहुत सा आप से अच्छा ही मिल जाएगा डिस्प्ले के बारें बात करें तो 6.5 फिंचेस की एच्टी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो की IPS पैनल के साथ आता है और स्टेंडर सिक्स्टी हर्ट रिफ्रेसेट के साथ आता है बाकि 120 हर्ट का सेंप्लिंग रेट दिया गया है जो की काफी सभी बात हो जाती है इस्पेशली गेमर्स के लिए और कोरिला ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया गया है सिंगल बोटम फायर स्पीकर देखने को मिल जाएगा प्राइस की बात करें तो चार्जबी रैम और 64GB स्टोरेच के लिए 11,499 रुपे करने होंगे और 1000 फीचर्स अच्छे हैं सिवाई इस फॉन में हमें सिर्फ एचीडी प्लस डिस्पेश देखने को मिलता है जो कि मुझे तो डाइजेस्ट नहीं हो रहा है इस प्राइच रिंज पर एट लेस्ट होनी चाहिए सो बात करते दोस्तों अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में तो नमबर 3 पर हमने रखा है इंफनिक्स होट 11S को वैसे सच कहूं तो इस फॉन को मैंने सबसे यदा लोगों को रिकमेंड किया है 10-11,000 के प्राइस पॉइंट पर क्यूंकि इसमें हमें काफी तगरे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं तो यह फॉन भी पॉली स्कानर होता तो साइध इस फॉन को मैं सबसे अच्छा स्मार्टफोन बता सकता था बाकि डिस्प्लेइस में आपको अच्छा मिल जाता है 6.78 इंचिस की फुल एच्डी प्लस देखने को मिल जाता है जो कि IPS पैनल के साथ आता है और पंच्छल कटाउट के साथ आता है 90 हर् सेंब्लिंग रेट भी दिया गया है जो कि आपको गेमिंग के लिए काम आएगा 500 नीट्स की पीक ब्रैटनिस भी दी गई है तो डिस्प्लेइं में अच्छा मिल जाता है इस फॉन के अंदर 5000 मिली एंपर की बैटरी लगी हुए है और उसी को चार्ज करने के लिए 18 वोट क देखने को मिल जाती है जो कि एक अच्छा स्कोर है नॉर्मल और डिसंट की गेमिंग कर सकते हैं कोई इसू नहीं आएगा डियूल स्पीकर इसमें दिया गया है जो कि काफी कमाल की बात हो जाती है ट्रिपल स्लोट के साथ आता है तो दो सी मॉरेक मेमरी कार लगा सकते हैं 11 के साथ आता है बेस्ट उन एक्ट्रैट 7.6 क्यामरा के बात करें यह फोन ट्रिपल डियर के साथ आता है प्राइमी संसर 50 मिया पिक्सल का दिया गया है जो की उख्याइट के लिए लेंस दिया गया है फरन्ट में इत में जुख्याठ का इस तक वीडियो रिकोड कर पाएं पर पे करने होंगे लेकिन आए दिन सेल चलती रहती है तो यह फॉन भी आपको 10,000 के नीचे मिल जाएगा सेल के दोरान या फिर कुछ बैंक ओफर अपलाई कर दोगे तो अगर आपको इस प्राइस जेंज में एक ऐसा फोंचे जिसमें डिस्प्ले भी अच्छा हो डियूल स्पीकर भी हो कैमरा सेटप भी अच्छा हो और परफॉमिंस भी अच्छा मिल जाए तो यही थे कुछ बैस स्मार्ट फोन जो कि आपको 10 से 11,000 के प्राइस पॉंट पर मिल जाएंगे बताने को तो मैं आपको पांच से भी ज्यादा स्पांट फोन बता सकता था लेकिन मैंने आपको वही तीन स्पांट फोन बताये हैं जो कि सच में वैल्ली फोर मनी स्पांट फोन है दसे अभी भी आपका कुछ डाउट रह गया